तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप IGNOU से कोई भी Master Degree प्रोग्राम करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, IGNOU में Admission का क्या प्रोसीजर है, Admission के लिए क्या क्या ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, और अगर आपको किसी भी Master Degree प्रोग्राम में Admission लेना है तो Admission Fees कितना लगता है, Admission लेने के लिए आपके पास क्या ज़रूरी Eligibility क्राइटेरिया रहना चाहिए और Admission लेने के लिए आपके पास क्या क्या ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स रहने चाहिए, और इससे भी इम्पोर्टेंट आप Admission का फॉर्म ऑनलाइन कैसे फिलअप कर सकते हैं। तो आज मैं आपको इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले आपको इस वाले पेज पर आना होगा, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आने के बाद आप नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा admission portal link. Master degree के ज़्यादातर प्रोग्राम आपको ओडीएल यानी कि ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड में ऑफर किए जाते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये ओडीएल प्रोग्राम का Admission का पोर्टल ओपन हो जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे भी प्रोग्राम है जो आपको ऑनलाइन मोड में ऑफर किए जाते हैं। अब इन दोनों में क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है, उसके लिए मैंने एक वीडियो का लिंक नीचे दे रखा है, उसको आप देख सकते हैं। तो फिर आप खुद ही डिसीजन ले सकते हैं कि आपके लिए दोनों में से कौन सा बेस्ट है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये ऑनलाइन प्रोग्राम का Admission का पोर्टल ओपन हो जाएगा। सबसे पहले IGNOU ने जुलाई 2024 सेशन का Admission स्टार्ट कर दिया है। Admission का लास्ट डेट है 30 जून 2024, लेकिन इसको एक्सटेंड किया जाएगा। IGNOU के किसी भी प्रोग्राम में Admission लेने से पहले आप उस प्रोग्राम के बारे में सभी जानकारी प्राप्त कीजिए, जिसके लिए आपको यहाँ मिल जाएगा प्रोग्राम इंफॉर्मेशन। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक सर्च का ऑप्शन मिल रहा होगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप सर्च करेंगे, यानी कि यहाँ पर आपको मास्टर लिखना होगा तो यहाँ पर फिल्टर हो जाएगा और Master Degree के Admission के लिए जितने भी प्रोग्राम अवेलेबल है यहाँ पर आपको दिखा दिए जाते हैं। इनमें से किसी भी प्रोग्राम में आप Admission ले सकते हैं, डायरेक्ट Admission. इनमें से किसी भी प्रोग्राम में Admission लेने के लिए आपको कोई भी एंट्रेंस एग्जाम वगैरह नहीं देना होगा। और साथ ही में ये जो आपका ऑनलाइन प्रोग्राम है, यहाँ प्रोग्राम इंफॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे, यहाँ भी आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आप मास्टर लिख करके सर्च करेंगे तो Master Degree के ऑनलाइन मोड में जितने भी प्रोग्राम अवेलेबल है वो आपको यहाँ पर दिखा दिए जाते हैं, तो इनमें भी आप Admission ले सकते हैं। लेकिन किसी भी प्रोग्राम में Admission लेने से पहले आप उस प्रोग्राम के बारे में सभी जानकारी प्राप्त कीजिए, जिसके लिए यहाँ आप प्रोग्राम इंफॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे और जिस भी प्रोग्राम में आपको Admission लेना है वो आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, या फिर मास्टर लिखेंगे तो Master Degree के जितने भी प्रोग्राम अवेलेबल है वो आपको यहाँ पर दिख जाते हैं, या फिर आप इसको यहाँ पर मैनुअली भी ढूंढ सकते हैं जिसमें आपको Admission लेना है। मान लीजिए कि आपको Admission लेना है MPS master of arts political science, जिसके लिए आप यहाँ रीड मोर पर क्लिक करेंगे तो इस प्रोग्राम के बारे में आपको सभी जानकारी यहाँ पर दे दिया जाता है। जैसे कि ये एक डिग्री प्रोग्राम है, इसको आप ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड से कर सकते हैं और इसका ड्यूरेशन है दो साल, यानी कि इस प्रोग्राम को आप मात्र दो साल में पूरा कर सकते हैं। और ये प्रोग्राम आपको दो मीडियम में ऑफर किए जाते हैं, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम। जब आप Admission का फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहां पर आपसे पूछा जाएगा कि ये जो प्रोग्राम है आपको इंग्लिश मीडियम से करना है या फिर हिंदी मीडियम से करना है। और Eligibility यहाँ पर सभी प्रोग्रामों में आपको इस तरीके से दिखाया जाएगा। सभी में Eligibility क्राइटेरिया अलग अलग हो सकता है। जैसे कि मैं यहाँ पर चेक कर रहा हूँ एमपीएस का, तो इस यहाँ पर बता रहा है कि एमपीएस प्रोग्राम में एडमिशन लेने के लिए आपका बैचलर डिग्री कंप्लीट होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। और यहाँ पर आपको फी स्ट्रक्चर भी बताया जाता है। फुल प्रोग्राम का फीस है चौदह हजार छह सौ रुपए, लेकिन ये आपको एक बार में नहीं देना होगा, बल्कि ये आपको ईयर वाइज देना होगा। पर ईयर आपको सात हजार तीन सौ रुपए देना होगा। लेकिन जब आप IGNOU में फर्स्ट टाइम एडमिशन लेंगे तो तीन सौ रुपए रजिस्ट्रेशन फीस और दो सौ रुपए डेवलपमेंट फीस भी देना होगा। तो यहाँ पर ये जो आपको सात हजार तीन सौ रुपए बताए जाते हैं, इसमें आप पाँच सौ और ऐड कर दीजिए तो फर्स्ट टाइम आपको सात हजार आठ सौ रुपए देने होंगे। और जब आप सेकेंड ईयर का एडमिशन करवाएंगे एक साल बाद, तो उस टाइम आपको सात हजार तीन सौ रुपए ही देने होंगे। तो इस तरीके से आप किसी भी प्रोग्राम का यहाँ पर डिटेल चेक कर सकते हैं। जैसे कि मैं डालता हूँ MSO master of arts sociology, read more पर क्लिक करेंगे तो यहाँ भी आपको इस प्रोग्राम के बारे में सभी जानकारी इस तरीके से दे दिया जाता है। तो ऐसे ही आप जिस भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं उसका डिटेल निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर आपको एमएससी के किसी प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो एमएससी लिखेंगे तो एमएससी के जितने भी प्रोग्राम एडमिशन के लिए अवेलेबल है वो आपको यहाँ पर दिखा दिए जाते हैं। जैसे कि अगर आपको इस प्रोग्राम का डिटेल चाहिए मास्टर ऑफ साइंस जियोग्राफी, तो यहाँ आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसके बारे में यहाँ पर आपको सभी जानकारी दे दिया जाता है। और अब हम बात करते हैं Admission Process के बारे में। तो दोनों ही मोड के प्रोग्रामों में एडमिशन लेने का जो प्रोसीजर है वो सेम है। ओडीएल प्रोग्राम से एडमिशन लेने के लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, जिसके लिए click here for new registration पर क्लिक करना होगा। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना बेसिक सा डिटेल्स डालने के बाद पहले खुद को रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के बाद आपको यूजर नेम मिल जाएगा जिसे आप यहाँ पर डालेंगे। पासवर्ड मिल जाएगा जो आपको खुद ही सेट करना होता है रजिस्ट्रेशन के दौरान। पासवर्ड यहाँ पर डालेंगे, वेरिफिकेशन कोड आएगा जिसे यहाँ पर डालेंगे और लॉगिन पर क्लिक करके आप अपने अकाउंट में लॉगिन करेंगे। अकाउंट में लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से दिखाए जाते हैं। आपका जो एडमिशन फॉर्म है वो आठ स्टेप में फिलअप हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको प्रोग्राम का टाइप बताना होगा। मास्टर डिग्री में एडमिशन लेने के लिए मास्टर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको ओडीएल का ऑप्शन मिलेगा। फिर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो मास्टर डिग्री के जितने भी प्रोग्राम एडमिशन के लिए अवेलेबल है वो आपको यहाँ पर दिखा दिए जाते हैं। तो आपको जिस भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना है वो आपको यहीं पर सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि अगर आपको मास्टर ऑफ आर्ट्स ज्योतिष में एडमिशन लेना है तो इस पर क्लिक कर लेंगे और फिर यहाँ पर आपको अपना बाकी का डिटेल्स फिलअप करना होगा, जैसे कि रीजनल सेंटर, स्टडी सेंटर, यानी कि कौन सा कॉलेज में आप एडमिशन कराना चाहते हैं, मीडियम आपको बताना होगा और उसके बाद सबमिट पर क्लिक करके आगे आपको जो स्टेप दिए जाते हैं उसे फिलअप करना होगा। इस पोर्टल के माध्यम से आप एडमिशन कैसे ले सकते हैं, एडमिशन का पूरा फॉर्म कैसे फिलअप कर सकते हैं, तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने पूरा रजिस्ट्रेशन से लेकर के प्रिंट आउट तक का अच्छे से सब कुछ डिटेल में बता रखा है। इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है। डॉक्यूमेंट वगैरह कैसे अपलोड करना होगा सब कुछ मैंने इस वीडियो में अच्छे से बता रखा है, तो इस वीडियो को आप देख लेना। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। इस वीडियो को देख करके IGNOU के किसी भी प्रोग्राम में आप आसानी से एडमिशन ले सकते हैं।
और अब हम बात करते हैं कि अगर आपको मास्टर डिग्री के किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो एडमिशन के लिए क्या क्या जरूरी डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। तो सबसे पहले जो आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट रहता है इसी को आपको स्कैन करके अपलोड करना होता है। डॉक्यूमेंट में आपका एक पासपोर्ट साइज का फोटो लगता है, फिर आपका सिग्नेचर लगता है जो कि आपको व्हाइट पेज पर ब्लैक पेन से करना होता है। उसके बाद फिर आपको एज प्रूफ में आधार कार्ड देना होता है। साथ ही में अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट है जैसे कि S C, S T, O B C का, तो ये आपको देना होगा। नहीं है तो जनरल कैटेगरी से फॉर्म को फिलअप करके एडमिशन ले सकते हैं। और जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन का डॉक्यूमेंट है जैसे कि आपको 10वीं क्लास का, 12वीं क्लास का और साथ ही में ग्रेजुएशन का मार्कशीट भी एडमिशन के समय एडमिशन पोर्टल पर ऑनलाइन अपलोड करना होगा। जो ओरिजिनल आपको स्कूल से मिलता है, कॉलेज से मिलता है, यूनिवर्सिटी से मार्कशीट मिलता है, वही आपको अपलोड करना होगा। और अगर ओरिजिनल वाला नहीं है तो आप डिजी लॉकर से भी मार्कशीट को डाउनलोड कर सकते हैं 10वीं 12वीं का और ग्रेजुएशन का, उससे भी आपका एडमिशन हो जाएगा। और यहाँ पर मास्टर लिखने के बाद मास्टर डिग्री के जितने भी प्रोग्राम आपको दिखाए जाते हैं इन सभी प्रोग्रामों में दो सेशन में एडमिशन होते हैं, जनवरी में और जुलाई में। दोनों में से किसी भी सेशन में आप एडमिशन ले सकते हैं। फिलहाल जुलाई 2024 सेशन का एडमिशन स्टार्ट है, 30 जून तक आप एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन इस लास्ट डेट को एक्सटेंड किया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और अगर आपको अपडेट और जल्दी चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में विस्तार पूर्वक बता सकते हैं।